हेलो एबरीबन वेलकम बैक टू माई चैनल कैसे हैं आप सब उमीद करते हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे और अभी दुपैल का टाइम हो रहा है दुपैल से हम अपने ब्लोग की स्टार्टिंग करने हैं तो मैंने बच्चों गली बना दिया है निम्बू पानी प्रिया इसके गुलाब जामुन और इधर मैंने राजमा भी गोदिया साम को बनाने के लिए और एक चीज़ और मैंने बच्चों के लिए आइस्क्रीम और बनाई आज दोद से ना कि यहां पे रख दिया आज क्रीम और मुझे स्टिक भी नीए विदी मैं दिखाती हूं तो मैंने आज बच्चों गडी बनाइए आज क्रीम और अभी पूली तरह से में अपको दिखाने लिए और मुझे स्टिक नहीं बली मैं चम्मच्य दाल दीए कि नदर यह देख सकते आप लोग ऐसी रग दी फ्रीजर के नंदर बरब गिर गी जम जाएगी ना तो दुपैर में आकर खाने के खुस हो जाएंगे और अब चलती हूं श्कूल प्रियांशु को लेका आती हूं यह निम्बू पानी वह लग देते हूं फ्रीज के नदर यहां पर प्रियांशु खा रहा है आइस्टीम और इधर वर्षा भी आइस्क्रीम खा रही है तो यह वाली आइस्टीम मैंने बनाईती सुभा जो दूस्ते बना कर रखी दी कैसी लग रही वर्षा कैसी है अच्छी है बिश्क्रीम यह ज़्टा गिरामत बिटा गिरामत और मेरी सिसम्हें है मैं भी खाँगी अभी बीड़ी नीया हो सर्वं पीड़ी ओर पीडिया आगे ही तो पूरी घर्मे में आप लोगों को नज़ाने वाले हैं लंगुपुण मोगली बनत अब है और प्रियांशु को पूरी गर्मे बियांशु मोगली रूप में दिखाए देने वाला है कि वर्स चुट्टिया कब से सुरूआ वर्सा पर्सों से चुट्टिया शुरू कल बढ़ जाना वर्सा को यहां पर हमारा राजमा ओल चुका है यह मैंने सुवे भी हुआ था और अभी हो गया साम का टाइम तो आप लोग देख सकते हैं यहां पर राजमा 600 बल गया हमारा और मैंने जो हैं यह मसाला भी तयार करकर लिया है इसमें लसन प्याज और हरीमिर चद्रक बगरा सारी चीजे इसका मैंने पेश्ट बना कर रख लिया है तो बस अभी राजमे को हम फ्राइए करते हैं कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि कि अ अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ यहां पर मैं कर नहीं कुछ सूखी मसाले तो दन्या पाउडर डाल दिया एक चम्मच और आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है और यहां पर माधी चम्मच डाल जूँँ लाल मिर्च और थोड़ सी में इसमें देगी मिर्च डाल दूँगी ताकि हमारी जो राजमे का कलार है वह अच्छा आज आए तो इन सभी को डाल के और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और थोड़ देर इनको भुनने के लिए अगर आप लोगों देखना है तो मैं लिंक ऊपर दे दूँगी ऊपर देख लेना और लाश्ट में एंड स्कीन पर लगा दूँगी तो आप लोगों से देख लेना अगर अगर आज में दालती हूं राजमा क्योंकि हमारा मसाला बहुत अच्छा से बुन चुका है राजमा डाल दिया उसमें डाल दिया थोड़ सा पानी और प्योंकि यह बहुत ज्यादा गाड़ा हो रखा था अभी यह बनेगा ना तो सही हो जाएगा इसको मैं छोड़ देती हूं बनने के लिए और अभी मैं क्या करूंगी तो जो मेरा गुलाब जामुन का जो है ना मिक्सचर उसको में गूत लेती हूं तो मैंने यह लिए एंटी आर का रेडि मिक्स जिससे में हर बार इसी से बनाती हूं गुलाब इसमें तब काफी जादर टेस्टी बनते है गुलाब जामुन आप चाहे तो किसी भी कम्पनी का ले सकते हैं तो मैं इसको भी दूच से तयार करूंगी दूच डाल के उससे गुथूंगी और इसको पानी से भी नुच सकते हैं में इसको तयार कर लेती हुआ कि यहां पर जो गुलाब जामन का रेडी मिक्स था यह पाउडर था इसको मैंने मिक्स कर लिया है दूसरे और इसको नो गोथना नहीं होता सिर्फ मिक्स कर रफना होता है और यह आप देखी सकते हैं कि मैंने बहुत पत्ला पत्ला सा इसको मिक्स किया है ज्यादा टाइट नहीं रखना है नहीं तो गुलाब जामन हमारे फटने लगते हैं तो थोड़ा सा रेश्ट पर गाहिए और चोथा काम है मेरा जो की मसीन लगाती है कपड़ी तो कपड़ी दूढ़ा है मतलब एक साथ में धेर सारे काम हमारे चल रहे हैं तो बस अभी अचानक मेरा मन करने लगा कि चलो गुलाब जामुनी बनाई लेते हैं और इंस्टेंट र बनाई देते हैं इसको अतम करते हैं बना करते हैं वह पिसले वाले गुलाब जो दिन में गाया भाई और अभी मैं आगए बैट गी थोड़ेर पहार क्योंकि हवा खाने गर्मी नगरी होते हैं काफी देर हो थी किचन में खड़े खड़े अभी पढ़े हैं सिंख में बहु क्योंकि हमारे मिश्चेर भी तयार हो चुका है भी है अम मेरे उनका मैसी जा रहा है कि और वर्सा इदर पढ़ लिए हुआ है कि है लो करो है यह हमेशा यसी जगा मिलेगी आपको कोफी किताबों के साथ अपनी अप्रियांसों हमेशा इस तरह सी पढ़ा भी मिलेगा आपक इस तरह सी मिलेगा और देखो शर्ट के बटन है ना वहीं बननी की हुए लगावा फोन में कि यहां पर हमारे गुलाब जमुल सीख रहे हैं और बीच कर में आप लोगा खुछ भी नहीं दिखा पाई हूं कि मिरा अगया था फोन और अभी यह और बचे हैं सेखने के लिए और यहां पर हमारी चार्शनी दर लख्य हुए है और इनको ना बहुत ही धीमी धीमी आज अब आपके तक शेखने में इनको टाइम लगता है अब आप अब आप आप अब आप आप अब हमारे गुलाब जमुल में सारे बंद चुके हैं आप लोग देखी सकते हैं कि तने अच्छे लग रहा ना देखने में और एक पालशनी पर दूस्ट आप प्राइकित में कम से कम 25-30 गुलाब जामन बन जाते हैं और यह ना बदल छोट छोटे पी अगर हम बनाते हैं तो जैसा कड़ाइब में डालते हैं तो वह जाते हैं तो आप लोग देखी सकते हैं यहां पर बहुत अच्छे बने फटा भी एक नहीं बहुत अच्छे हैं तो बस यह थोड़ से और बचे हैं इनको भी मैं शेक के फटाफट से डाल लेती हूं चासनी के नदर और आप लोग भी इस तरह से अपने घर में ट्राय कर सकते हैं और पहले भी मैंने कई बार अपने चैनल पर यह गुलाब जामन की डाली हुई हुई है फुल रेसीपी में ड देखें गुलाब जामन बना सकते हैं यहां पर हो रहा है हमारा खाना तो कैसा बना खाना बढ़ीया श्रुठी रीज़ बना पर रहा है अगा कर देखा जामन बना खाना ब्लट्राब कर देखा गए को एकष्टी ड्रॉप टेखें यह गए अगर यह गर दिखेंगे तो आपको पहले बलड बलड इस अगर एक कर हैं तो यह ऊट्गर के दूखू नहीं आपको निल और यह गुलाब जामुन खाते हुए तो चलिए फ्रेंड्स हम इस वीडियो को यहें पर एंड कर लेते हैं अगर रात का ब्लोग आप लोग अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और जो भी चैनल पर न्यूँ हो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में वेल आइकन भी प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहरे आपके पास आए तो चलिए फिर मिलते हैं बहुत ही जल्दी एक अच्छी सी वीडियो के साथ तब तक के लिए सभी लोग अपना ध्यान लखिए बाई बाई